नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने PRS helpline YouTube channel में। दोस्तों, अगर आपके पास भी किसी भी प्रकार की ओल्ड Currency पड़ी है, जिसमें चाहे कोई पुराने सिक्के हो, चाहे पुराने नोट हो, अगर आप लोगों को उन पुराने नोटों और सिक्कों की वैल्यू यानी कि कीमत पता नहीं है तो एक बार इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। यहाँ पर दोस्तों आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने जा रहा हूं कि अगर आपके पास भी कोई भी ओल्ड Currency पड़ी है तो यहाँ पर एक ऐसा बायर है जो आपके जो लकी नोट होते हैं, जो मैं आपको इस वीडियो में आगे बताऊंगा, उन नोटों की प्राइस आप लोगों को 20 लाख से लेकर तिरासी लाख रुपए तक देने जा रही है। जी हाँ दोस्तों, ऐसे कौन से बायर लोग हैं यहाँ पर जो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बायर के नंबर देने जा रहा हूं, वो पूरे इंडिया का नंबर वन बायर हैं और इन बायर के आपको यहाँ पर contact number भी मिल चुके हैं, इन पर आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों, अगर आपके पास इस प्रकार का कोई भी एक रुपए का नोट पड़ा है तो ये अकेला नोट आप लोग 22 लाख रुपए में बेच सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, 22 लाख रुपए में आप लोग अकेला नोट बेच सकते हैं, वो भी एक रुपए का। यहाँ पर ऐसे इस नोट के अंदर क्या खास बात है वो मैं आपको आगे बताऊंगा। साथ ही दोस्तों, अगर आपके पास कोई भी पांच रुपए का Tractor Note पड़ा है तो इसकी कीमत अब पांच रुपए नहीं बल्कि पांच लाख रुपए बायर लोग देने जा रहे हैं। दोस्तों, बायर आपके घर आएंगे पुराने नोट और सिक्के खरीदने के लिए। अगर आपके पास भी कोई भी ओल्ड Currency पड़ी है जिसमें चाहे नोट हो या सिक्के हो और आप घर पर बैठकर ही बेचना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। और इन नोटों और सिक्कों में ऐसी क्या रेयर चीज है जिसकी हम आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से विस्तृत जानकारी देने जा रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। अगर आप लोग भी पूरी जानकारी लेना चाहते हैं और आप अपने नोट और सिक्के घर पर बैठे बैठे बेचना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। दोस्तों, यहां पर मैं आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से सबसे पहले इस एक रुपए की नोट के बारे में बताने जा रहा हूं। यानी दोस्तों, अगर आपके पास भी ऐसी कोई भी इंडिया की नंबर वन जो एक रुपए की नोट है जो सबसे ज़्यादा रेयर मानी जाती है, जिसकी प्राइस आप लोगों को घर बैठे एक नोट चौदह लाख रुपए दिला सकती है। जी हाँ दोस्तों, हम बिल्कुल सही सुन रहे हैं। जैसे कि ये जो नोट है ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यानी भारत सरकार के द्वारा जारी की गई है। और यहाँ पर आप लोगों को एक रुपया का जो यहाँ पर सिक्का होता है उसकी जो बैक डिजाइन है वो यहाँ पर आपको बनी हुई दिखाई देती होगी। साथ ही साथ दोस्तों, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं आप लोगों को एक राउंड वाटर मार्क भी मिल रहा है और ये जो वाटर मार्क है वो वाइट कलर का है, जिसके अंदर आपको कोई डिजाइन कोई स्क्रैच नहीं दिखाई दे रहा है।
और साथ ही यहाँ पर आप लोग जो एक रुपया लिखा हुआ दिखाई दे रहे हैं, इसके पीछे भी आप लोगों को अच्छी सी फूलों की डिजाइन दिखाई दे रही है। तो दोस्तों, अगर आपके पास भी ऐसा कोई भी एक रुपए का नोट पड़ा है जिसके चारों ओर इस प्रकार की कोई भी अच्छी सी डिजाइन हो और यहाँ पर एक रुपए का जो यहाँ पर सिक्का होता है उसकी बैक डिजाइन उसी नोट के ऊपर बनी हुई होती है, तो ऐसा नोट चौदह लाख रुपए दिला सकता है। चाहे दोस्तों सीरियल नंबर कोई भी हो, लेकिन यहाँ पर जो एक रुपए लिखा हुआ होता है इसके यहाँ पर चारों ओर आपको इस प्रकार की डिजाइन और एकदम स्पष्ट वाटरमार्क जिसके अंदर कोई पेन का या अन्य स्क्रैच नहीं होना चाहिए, एकदम रेडी नोट क्लियर नोट है, तो आपको यहाँ पर एक रुपए की नोट चौदह लाख रुपए दिला सकती है। दोस्तों, अगर आपके पास भी इस प्रकार की कोई भी एक रुपए की नोट पड़ी है जिन्हें बेचना चाहते हैं तो सबसे पहले कमेंट में आप लोग आपके राज्य का नाम बता दें। राज्य का नाम बताने के बाद में दोस्तों इस वीडियो को पांच दोस्तों के साथ कम से कम शेयर जरूर कर दें। दोस्तों, पांच दोस्तों के साथ शेयर करने से फायदा क्या होगा? फायदा ये होगा कि अगर आप लोग एक ही शहर या इलाके से लगभग 10 या पंद्रह नोट और सिक्कों का कलेक्शन मिल जाता है और आपके पास अवेलेबल होता है तो वहां पर बायर तुरंत पहुंच जाता है। इसलिए दोस्तों, अगर आपके पास भी ऐसी कोई भी एक रुपए की नोट पड़ी है तो आप लोग हमें कमेंट में बता सकते हैं और बदले में बारह लाख रुपए ले सकते हैं। इसके बाद में दोस्तों एक और पांच रुपए की Tractor Note. जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आप लोगों ने पांच रुपए की Tractor Note का दावा तो बहुत बार सुना होगा, बहुत से वीडियो में सुना होगा कि अगर आपके पास भी कोई भी पांच रुपए की Tractor Note है तो वो पांच रुपए की नहीं बल्कि आपको पांच लाख दिला सकती है। दोस्तों, इसका जो सच्चाई है उसका पर्दाफाश हम आप लोगों को बताने वाले हैं। जैसे दोस्तों ये जो नोट देख रहे हैं, इस नोट के ऊपर सबसे पहले तो आपको इस प्रकार का व्हाइट कलर का बैकग्राउंड मिलने जा रहे हैं और यहाँ पर आप लोग जो अशोक स्तंभ का चिन्ह देख रहे हैं इसके भी चारों ओर आप लोगों को ब्लैक कलर का व्हाइट जो ब्लैक कलर का वाटर मार्क है वो मिलने जा रहे हैं। दोस्तों वाटर मार्क से कोई लेना देना नहीं है, चाहे आपके पास नोट कोई भी हो, लेकिन मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि जो नोट के पीछे वाले छह सीरियल नंबर होते हैं उस छह सीरियल नंबर में कहीं पर भी अगर आपको सात सौ छियासी लिखा हुआ मिल जाए, जैसे कि यहाँ पर आप लोग जो ये नोट देख रहे हैं इसके ऊपर तो यहाँ पर आपको सात सौ छियासी लिखा हुआ मिल रहा है। अगर आपके पास भी इसके अलावा चाहे पाँच रुपए की हो, चाहे दस रुपए की हो, चाहे दो रुपए की हो, चाहे एक रुपए की हो, चाहे सौ रुपए की हो, चाहे पाँच सौ की नए वाली हो, चाहे पुराने वाली हो, कोई भी नोट हो, लेकिन सीरियल नंबर में अगर आपको कहीं पर भी सात सौ छियासी लिखा हुआ मिल जाए तो वो नोट आप लोगों की पांच लाख से लेकर सात लाख रुपए के बीच बिकने वाली है।
जी हाँ दोस्तों, एक और आपको बात का ध्यान रखना है, सात सौ छियासी सीरियल नंबर वाली नोट पाँच से सात लाख में बिकेगी। और इसके अलावा जो पिछले वाले सीरियल नंबर देख रहे हैं, इसके जो यहाँ पर पिछले सीरियल नंबर में कहीं पर भी अगर आपको अंग्रेजी वर्णमाला का कैपिटल अक्षर यानी बड़ा अक्षर जे लिखा हुआ मिल जाए तो वो नोट भी आप लोगों के यहाँ पर तीन से चार लाख रुपए आसानी से दिला सकती है। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर जो सीरियल नंबर देख रहे हैं, इसमें आप लोगों को कहीं पर भी लगातार तीन जीरो मिल जाए या फिर दो जीरो भी मिल जाते हैं तो भी वो नोट आपको काफ़ी प्राइस दिला सकती है। अगर आपके पास भी जो मैंने रेयर नोट बताई है, इस प्रकार की कोई भी नोट पड़ी है जिन्हें बेचना चाहते हैं तो कौन सी नोट है सबसे पहले हमें कमेंट में ज़रूर बता दें। इसके बाद में दोस्तों अगर आप लोगों के पास कोई भी दस रुपए का ऐसा सिक्का पड़ा है तो वो सिक्का आप लोगों को घर पर बैठे बैठे पंद्रह लाख रुपए दिला सकता है। जी हाँ दोस्तों, पंद्रह लाख रुपए प्राइस। क्या खास बात है, जैसे दोस्तों ये जो सिक्का देख रहे हैं और ये सिक्का देख रहे हैं, दिख में, दिखने में तो दोनों ही सेम है। जैसे यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इस सिक्के के ऊपर भी यहाँ पर दस रुपए, तो इसके अंदर आपको दस रुपए मिल जाएंगे। यहाँ पर रुपए का सिंबल है लेकिन इस पे सिंबल नहीं है, कोई बात नहीं। दोस्तों अगर आपके पास ऐसा कोई भी सिक्का पड़ा है जिस सिक्के के ऊपर यहाँ पर जो तीलिया के निशान होता है वो पंद्रह बने हुए दिखाई देते होते हैं। जैसे कि ये जो सिक्का देख रहे हैं, इस सिक्के के ऊपर यहाँ पर आपको तीलिया के टोटल पंद्रह निशान दिखाई देते होंगे। पंद्रह निशान की तीलियां वाला कोई भी अगर आपके पास दस रुपए का सिक्का पड़ा है तो वो पंद्रह लाख रुपए दिला सकता है। ये दोस्तों आप लोगों को पता ही होगा कि मार्केट में भी पहले लोग नहीं लेते थे, लेकिन यहाँ पर बोली के हिसाब से अब बहुत ही बड़ी डिमांड आ चुकी है। ये अकेला सिक्का आपको पंद्रह लाख रुपए घर पर बैठे बैठे ही दिला सकता है। तो अगर आपके पास भी पंद्रह तीलिया वाला कोई भी सिक्का पड़ा है जिन्हें बेचना चाहते हैं तो आप लोग पंद्रह लाख की प्राइस में घर पर बैठे बैठे बेच सकते हैं। इसके बाद में दोस्तों हम आप लोगों को एक अंतिम सिक्के के बारे में बताने जा रहे हैं, उसके बाद में हम आपको बेचने का तरीका बताएंगे। दोस्तों अंतिम सिक्का वो ये है, जैसे कि अगर आप लोगों के पास भी कोई भी इस प्रकार का हाफ रुपीज इंडिया का कोई भी सिक्का पड़ा हो, चाहे कलर कोई भी हो, लेकिन दोस्तों इस सिक्के के अंदर आप लोगों को इस प्रकार की फूलों की डिजाइन मिल जाए तो वो सिक्का आप लोगों को घर पर बैठे बैठे ही आठ लाख रुपए प्राइस दिला सकता है। दोस्तों इस प्रकार की फूलों की डिजाइन भी उसके ऊपर होनी चाहिए। अगर आपके पास भी कोई भी यहाँ पर सिल्वर कलर का हो चाहे गोल्ड कलर का सिक्का हो, लेकिन उसके अंदर में आपको इस प्रकार की डिजाइन मिल जाती है तो वो सिक्का आपको आठ लाख रुपए दिला सकता है। अब दोस्तों हम आपको बताएंगे बेचने की प्रक्रिया। दोस्तों बेचने के लिए सबसे पहले कमेंट में बताना होगा कि आप लोगों के पास कौन से नोट या कौन से सिक्के पड़े हैं जो मैंने वीडियो में बताए हैं।
उसके अलावा भी दोस्तों कोई भी सिक्के हैं जो आपको लगे कि वो रेयर है तो उसका भी नाम हमें बता सकते हैं। उसके बाद में अगर आपके पास कोई भी सिक्का पड़ा है तो वीडियो को एक लाइक कर दें और उसके बाद में पांच दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दें। शेयर करो या ना करो कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक फर्क ये पड़ेगा कि अगर आप लोग वीडियो को पांच दोस्तों के साथ शेयर करेंगे और उनमें से अगर एक या दो दोस्तों के साथ भी ओल्ड Currency जो वीडियो में मैंने बताई है उस प्रकार की मिल जाती है तो बायर आपके घर तुरंत पहुंच जाएगा। और शेयर नहीं करते हैं, सिर्फ आपके पास ही Currency है तो बायर आप लोगों के घर आने के लिए यहाँ पर पाँच या छः दिन भी लगा सकता है। इसलिए दोस्तों वीडियो को शेयर कर दें, कमेंट में आप लोगों के पास कौन से सिक्के हैं वो बता दें। और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को जो मैं आपको एक contact number देने जा रहा हूँ, इस नंबर पर आपको कांटेक्ट करना होगा और इस बायर से बातचीत करके आप लोग संपूर्ण जानकारी है जो ले सकते हैं। तो दोस्तों इसी प्रकार की अगर आप लोग भी अन्य कोई भी पुराने नोट और सिक्कों की जानकारी लेना चाहते हैं तो कमेंट में आप लोग बता सकते हैं या फिर PRS Helpline YouTube channel को सब्सक्राइब जरूर कर दें। जय हिंद, जय भारत।